Hello friends, welcome back to PC study channel. Friends, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि बिहार पॉलिटेक्निक का रिजल्ट जो है कब आने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि इसका एग्ज़ाम जो है फाइनली एंड हो चुका है 24 जून को। तो रिजल्ट कब आएगा हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ में फ्रेंड्स हम लोग बात करेंगे कि इस बार जो है कितने रैंक वालों को first round, second round and third round में कॉलेज मिल सकता है, ठीक है। और फ्रेंड्स मैं आपको पिछले साल का first round and second round का डाउनलोड करके दिखाऊंगा pdf कि कितने रैंक वालों को पिछले बार जो है यहाँ पे कॉलेज मिल गया था, उसका pdf मैं आपको डाउनलोड करके दिखाऊंगा, ठीक है ना, जिससे आप खुद से डाउनलोड करके देख सको कि पिछले बार जो है कितने रैंक वालों को first round, second round and third round में कॉलेज मिला था, ठीक है ना। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो ये जो है दो हज़ार बाईस का है open close rank first and second round, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे पेज हैं, इसमें बताना मुश्किल होगा, इसलिए मैं आपको ये डाउनलोड करके दिखाऊंगा। साथ में फ्रेंड्स हम बात करेंगे कि जो है बिहार पॉलिटेक्निक टोटल कॉलेज कितना है, टोटल सीट कितना है, एडमिशन प्रोसेस क्या है, काउंसलिंग कब होगा एंड यहाँ पे ट्रेड कितना है, टोटल सीट कितना है, राइट। सारी चीज़ें फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरे अंत देखिएगा। बाकी चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको और भी अपडेट मिल पाए। तो फ्रेंड्स चलिए मैं आपको सबसे पहले डाउनलोड करके दिखाता हूँ एंड वहीं पे सारी चीज़ें हम बात करेंगे। ओके सो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, गूगल या फिर क्रोम पे जाना है और वहाँ पे सर्च कर लेना है P C R E S U L T, ठीक है ना। पी सी रिजल्ट आपको सर्च कर लेना फ्रेंड्स, और जैसा मैंने किया सेम टू सेम इस तरह से सर्च करने के बाद यहाँ पे टॉप पे ही आ जाएगा, ऊपर पे यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर देना। फ्रेंड्स मैं आपको डाउनलोड करके दिखाऊंगा पिछले साल का जो है pdf, जिससे जो है यहाँ पे आपको खुद से देख लो, देख सकते हो डाउनलोड करके, ठीक है ना। इसलिए मैं डाउनलोड करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आपको सेकंड पोस्ट पे आ जाना है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको थोड़ा नीचे आना है और साथ ही फ्रेंड्स यहीं पे हम बात करेंगे जो है आपकी यहाँ पे बिहार पॉलिटेक्निक से रिलेटेड सारी चीज़ें, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि रिज़ल्ट आपका कब आएगा, क्योंकि मेन चीज़ें रिजल्ट है। तो रिजल्ट फ्रेंड देखा जाए तो 20 से 25 दिन रिजल्ट आने में लगता है। सो देखा जाए तो 15 से 20 जुलाई तक आप लोगों का रिजल्ट आना चाहिए, 15 से 20 जुलाई तक। बाकी कोई भी ऑफिशियली अपडेट आएगा तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। एंड फ्रेंड्स अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि ट्रेड कितना है कॉलेज में बिहार पॉलिटेक्निक में। तो टोटल ट्रेड यहाँ पे देख सकते हो 9 के आसपास है, 10 भी है, एक, एक I think छूट गया है तो देख लेना आप, ठीक है। बाकी नौ दस के आसपास है, ठीक है ना, ट्रेड यहाँ पे। और कॉलेज लिस्ट यहाँ पे दिया गया फ्रेंड्स। और यदि कॉलेज की बात करें टोटल कॉलेज कितना है तो टोटल यहाँ पे 46 कॉलेज है, ठीक है ना। और यहाँ पे सारा डिटेल दिया हुआ है, ठीक है, कॉलेज का लोकेशन कहाँ है, हेल्पलाइन क्या है, यहाँ पे देख सकते हो, सारी चीज़ दिया हुआ है। आप इसको अच्छे से देख लीजिए। जिस कॉलेज के बारे में आपको जानना है पूरा डिटेल तो यहाँ पे दिया गया, हर एक कॉलेज के बारे में पूरा डिटेल यहाँ पे दिया गया, ठीक है ना। सारा यहाँ पे जो है गवर्नमेंट कॉलेज है पॉलिटेक्निक का, ठीक है। एंड अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स एडमिशन के टाइम आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो, आप इसको रीड आउट कर लो अच्छे से।
एंड यहाँ पे आप बात कर लेते हैं कि टोटल सीट कितना है, कॉलेज कितना। तो कॉलेज के बाद मैंने कर लिया, 46 के आसपास है, 46 ही है, आसपास नहीं, 46 एग्जैक्टली है, ठीक है ना। और यहाँ पे साढ़े बारह हज़ार के आसपास सीट है और हर एक कॉलेज में थ्री हंड्रेड के आसपास यहाँ पे सीट होता है, ठीक है ना। और फ्रेंड्स यहाँ पे यदि बात करें टोटल ट्रेड तो टेन के आसपास है, जिसमें मैंने नाइन मेंशन कर दिया है, ठीक है। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे जो है सिलेबस की बात करें जो एंट्रेंस एग्जाम में होता है तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से क्वेश्चन आता है, साढ़े चार सौ नंबर का एग्जाम होता है, पर क्वेश्चन आपको फाइव मार्क्स मिलते हैं, नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। तो ये आपका एंट्रेंस एग्जाम का डिटेल हो गया। बाकी फ्रेंड्स अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आपको जो है यहाँ पे डाउनलोड करना कैसे पिछले साल का जो है merit list first round and second round का। एंड फ्रेंड्स मैं आपको बता भी देता हूँ कि कितने रैंक वालों को कॉलेज मिल सकता है। तो फ्रेंड्स यदि बात करें तो आप लोगों को, यदि आप लोगों का, क्योंकि अभी रिजल्ट आया नहीं है, तो यदि आपका 25 से आसपास, 25 के आसपास यदि आपका क्वेश्चन सही है तो आपको कॉलेज मिल जाएगा कोई ना कोई, ठीक है। देखा जाए तो हंड्रेड नंबर के आसपास होना चाहिए। और यदि रैंक की बात करें तो रैंक आपका यदि, यदि आपका रैंक पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के आसपास you are rank है, ठीक है, साथ में कैटेगरी रैंक है तो आपको कॉलेज मिल जाएगा। अभी रैंक आया नहीं है इसलिए बीस पच्चीस के आसपास यदि क्वेश्चन सही हो रहा है तो आपको कॉलेज आराम से मिल जाएगा, ठीक है। तो ये है फ्रेंड्स। एंड फ्रेंड्स बात कर लेते हैं आपको डाउनलोड करना कैसे। तो चलिए मैं आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। यहाँ आप देख सकते हो फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड दोनों एक साथ ही हो जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड का डाउनलोड हो जाएगा पिछले साल का मेरिट लिस्ट। इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो रिडायरेक्ट कर दिया गया है। थोड़ा सा वेट करेंगे यहाँ पे और ओके सो यहाँ पे थोड़ा वेट कर लेते हैं, ये ओपन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऐड आ गया है, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, ऑटोमेटिक स्किप हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसको हम रिमूव कर लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे इसको टर्न कर लेते हैं, ठीक है। तो ओके सो यहाँ पे देख सकते हो ये फाइनली डाउनलोड हो चुका है। ओके सो आप जाके चेक कीजिए इसको अच्छे से, और यदि आपको समझ में नहीं आए कोई भी चीज़ है तो आप मुझे बताइए, मैं आपको कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, मैं आपको समझाऊंगा। बाकी यहाँ पे सेकेंड और फर्स्ट राउंड दोनों का यहाँ पे pdf मिल जाता है पिछले साल का, ठीक है ना। तो जाइए जाके देखिए, बाकी मिलते हैं।